Hi guys, welcome back to this new video. So आज हम इस वीडियो में राइटिंग टास्क वन के ग्राफ के ऊपर बात करने वाले हैं। तो बेसिकली यहाँ हम क्या करेंगे, सबसे पहले आपको एक सैंपल आंसर लिख के बताऊंगा मैं कि किस तरह से आप, आप इंट्रोडक्शन लिख सकते हो, ओवरऑल किस तरह से बना सकते हो, क्या एक परफेक्ट ओवरऑल होगा इस ग्राफ के लिए। ग्राफ आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा, ये हमारा बार ग्राफ है जिसकी स्टेटमेंट कुछ इस तरह से है, द कॉलम ग्राफ या the bar graph, column graph भी आप कह सकते हो, सिनोनिम यूज कर सकते हो। The column graph show the percentage of males, males की कुछ परसेंटेज शो कर रहा होगा इन अ पर्टिकुलर कंट्री, किसी, किसी भी एक पर्टिकुलर या सिलेक्टिव कंट्री के लिए जो प्रेफर करता है वो prefer watching sports to male who prefer participating in sports. कुछ मेल्स हैं जो पार्टिसिपेट करना चाहते हैं और कुछ मेल्स हैं जो वॉचिंग, सिर्फ वॉचिंग करना चाहते हैं। ओके, तो इसके बिहाफ पे हम अपना पूरा राइटिंग टास्क वन लिखने वाले हैं। ट्वेंटी मिनट्स का आपको पता है आपके पास टाइम होता है, किस तरह से आप ट्वेंटी मिनट्स में पूरा का पूरा बार ग्राफ लिख सकते हो। ओके, ये आप स्टेटमेंट आगे की ज़रूर पढ़ना। Summarise the information by selecting and reporting the main features and make comparison where relevant. तो यहाँ आपको दो तीन चीज़ें मार्क कर लो कि जो, अ, इंफॉर्मेशन है वो रिलेटेड होनी चाहिए ग्राफ से, सब कुछ क्लियर होना चाहिए, क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए और कंपैरिजन ज़रूर करना है। ओके जी, तो ये तो एग्जामिनर की डिमांड है और ये तो फिल करनी ही पड़ेगी। तो सबसे पहले हम इसकी इंट्रोडक्शन बनाते हैं। इंट्रोडक्शन आप पैसिव में बना सकते हो और आप किसमें एक्टिव में भी बना सकते हो। पैसिव में बनाना चाहते हो तो वो किसी और वीडियो में आपको बताऊंगा कि किस तरह से हम बना सकते हैं, लेकिन इस टाइम हम एक्टिव में इसकी इंट्रोडक्शन बनाने वाले हैं। ओके, तो इंट्रोडक्शन देखते हैं। द गिवन, वहाँ कॉलम है तो the given bar graph, the given bar graph compares the ratio, हम परसेंटेज को रेशो भी लिख सकते हैं, रेशो ऑफ मेल्स, मेल्स की रेशो, हु किसकी जो प्रेफर करते हैं, who prefer watching and watching sports events and that of those, और उनमें से जो those who would rather take part in, okay, take part in sports activities. Okay, तो होप सो ये क्लियर हो गया आपके इंट्रोडक्शन किस तरह से हम लिख सकते हैं। अगर पैसे में आपको एक बार थोड़ा सा हिंट दूं, जिसमें भी वैसे आप लिख रहे हो ना तो बहुत सही लिख रहे हो, एक्टिव में लिख रहे हो तो एक्टिव में लिखो, पैसिव को फॉलो कर रहे हो तो पैसिव में ही लिखो। ओके, अगर आपके एग्जाम के बहुत ज़्यादा दिन नहीं बचे हैं, लाइक टेन टू ट्वेंटी डेज में आपका एग्जाम है, तो प्लीज़ उसी में फॉलो कीजिए। और अगर आपके पास टाइम और चाहते हो कि मैं पैसिव में लिखूँ क्योंकि बाकी सारे स्टूडेंट एक्टिव में लिखेंगे तो मेरा थोड़ा ज़्यादा इंप्रेसिव लगेगा, तो आप सेंटेंस फॉर्मेशन ना गलत करना, टाइम हो तो आप सीख सकते हो। ओके, तो सबसे पहले अगर पैसिव में लिखते तो कुछ भी नहीं करते, द इंफॉर्मेशन अबाउट द, यहाँ लिख के the information about the, the ratio of males who preferred every line is that and has been depicted by the rendered bar graph या फिर कॉलम चार्ट। ओके, इस तरह से लिख सकते हैं। अब हमें क्या लिखना है, अब हमें अपना ओवरऑल देना है। आपको पता है ओवरऑल देना ज़रूरी है, ओवरऑल इंट्रोडक्शन के बाद देना ज़रूरी है, तो ओवरऑल देते हैं। तो ओवरऑल आप ग्राफ भी साइड में देख लीजिए प्लीज़, एक बार पहले हम ग्राफ ही देख लेते हैं। मेरे पास तो एक चिट है जिसमें मैंने बार ग्राफ बना हुआ है, तो एक बार ध्यान से आप अपने इसको चार्ट को देखो, आपको एक चीज़ पता लगेगी कि जो ज़्यादातर जो मेल्स हैं वो वॉचिंग क्या पसंद करते हैं देखना, फुटबॉल स्पोर्ट्स देखना पसंद करते हैं, और सेकंड वन है हाउस राइडिंग एंड रेसिंग। लेकिन यहाँ एक कंट्रास्ट में हम बोल सकते हैं, कंपैरिजन दे सकते हैं ओवरऑल में। ओके, वो क्या चीज़ होगी, फिशिंग। फिशिंग एक ऐसा है जिसमें व्यू जो मतलब पार्टिसिपेशन है वो बहुत ज़्यादा है और वो वॉचिंग है वो बहुत कम है, वो सिर्फ एक ही स्पोर्ट इवेंट है फिशिंग। ओके, तो ओवरऑल किस तरह से बना सकते हैं, overall it can be observe that लिख सकते हो या सीन that लिख सकते हो। It can be seen that, क्या सीन कर रहे हैं, seen that the football, the football, horse riding and racing have the minimum, sorry maximum, maximum है ना, मैक्सिमम वॉचिंग को क्या कहेंगे, व्यूअरशिप बोल सकते हैं ना, व्यूअरशिप वाइल, कंट्रास्ट हो गया, while fishing has the maximum, क्या चीज उसके पास मैक्सिमम क्या है, मैक्सिमम पार्टिसिपेशन है, पार्टिसिपेशन। ओके, अब एक लाइन और या ऐड कर सकते हो, यहाँ तक इनफ है अगर चाहो तो, लेकिन लाइन और ऐड कर सकते हो अगर चाहो तो। ओके, तो वो देखते हैं, इन एडिशन, फुल स्टॉप लगा देते हैं यहाँ, in addition in all the sports, in all the sports except one, एक के अलावा, व्यूअरशिप, जो व्यूअरशिप है exceeded the participation, the participations, तो वो कौन सी है, एक्सेप्ट वन व्यूअरशिप, मतलब कौन सी एक्सीड द पार्टिसिपेशन, एक्सीड का मतलब है कि बहुत ज़्यादा होना किसी भी चीज़ का। Okay, in addition in all the sports except one, कौन सी है वो, फिशिंग है वो, आप अपने ग्राफ पे देख सकते हो। ओके, अब ग्राफ एक बार अच्छी तरह से चेक कर लो, क्योंकि अब हम क्या करने वाले हैं, बी पी वन अपना स्ट्रक्चर करने वाले हैं, बी पी वन हम अपना लिखने वाले हैं। ओके, तो ग्राफ में आप देखो, सबसे पहले हम क्या-क्या डिस्कस करेंगे, क्या-क्या चीज़ है जो हम सबसे पहले अपने बार ग्राफ में के बॉडी पैराग्राफ वन में मेंशन करने वाले हैं। ओके, इसमें कुछ आपको ज़्यादा सेंटेंस फॉर्मेशन देखने को मिलेगी, कुछ ज़्यादा सेंटेंस स्ट्रक्चर आपको दे-, आप देख सकते हो किस तरह से आप यूज़ करोगे। तो स-, बिना टाइम वेस्ट करे B P one B P two पे चलते हैं। So looking, sorry, looking at the graph in more detail, in more detail, a large percentage of males, of males कितने हैं, तो वो ब्रैकेट में हम पा सकते हैं अबाउट 45%। देख लो एक बार ग्राफ में, 45% in the given country enjoy, prefer, interested लिख सकते हैं, एंजॉय वॉचिंग फुटबॉल। अब यहाँ horse riding and racing, okay. और कभी-कभी ना ये यहाँ आप कंफ्यूज रहते होंगे, कभी-कभी हमारे पास एक ऐसी सिचुएशन आ जाती है लाइक यहाँ भी एंड लगा सकते थे और यहाँ भी एंड वो ऑलरेडी होता है, किसमें होता है, क्वेश्चन में ही होता है ना कि फुटबॉल एंड हॉर्स राइडिंग। अब दो चीज़ें हैं ना, तो दो चीज़ें यहाँ कोमा क्यों लगाया, हम एंड भी लगा सकते थे, लेकिन ना आप कोशिश करना कि ज़्यादातर एक में ही एंड लगाओ और जहाँ एंड की जगह आप कोमा भी लगा सकते हो। ओके, तो यहाँ एंड लगा सकते थे क्योंकि यहाँ सिर्फ दो चीज़ों की बात कर रहे हैं। दो चीज़ें क्या, फुटबॉल और हॉर्स राइडिंग एंड रेसिंग, ये तो अपने आप में ही एक पूरा वर्ड है ना जो एग्जामिनर ने दे रखा है अपने बार ग्राफ में। तो आप कोशिश करना कि यहाँ कोमा लगाओ और एंड का यूज अपने सेंटेंस में एक ही बार करो। ओके, उसके बाद फुल स्टॉप, हाउएवर, कंट्रास्ट हो गया यहाँ भी। हाउएवर, हाउएवर के बाद हम सेकंड चीज पे बात करेंगे। यहाँ किसकी बात हो रही है, यहाँ एंजॉय, प्रेफर, वॉचिंग की बात हो रही है, वहाँ पार्टिसिपेशन की अब बात करेंगे। However the participation In these games, in these games he is considerably less at approx approximately 10% and 20% respectively. Respectively की जगह आप क्या क्या क्रॉसपोंडिंगली यूज़ कर सकते हो। ओके, क्रॉसपोंडिंगली भी अच्छा वर्ड है जो आप रिस्पेक्टिवली की जगह यूज़ कर सकते हो, अगर दो जगह किसी भी एक सेंटेंस का यूज़ करो तो। ओके, अब अप्रोक्सीमेटली या अराउंड, अप्रोक्सीमेटली कुछ भी आप यूज़ कर सकते हो सिनोनिम्स। ओके, एक्सप्रो, approximately 36% like to watch, क्या पसंद करते हैं, basketball and an equal proportion of males, कितने, 27% ईच, ब्रैकेट में बंद कर सकते हो, each watch this and this. Okay, ये दो गेमें देखना या खे-, देखना पसंद करते हैं, कितने, 27% बोथ के लिए 27% देखना पसंद करते हैं दोनों, आप देख सकते हो ग्राफ में। ओके, तो अब नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस फॉर्मेशन क्या है, एक लास्ट सेंटेंस फॉर्मेशन बनाऊंगा और बी पी वन हम सम अप करेंगे यहीं अपना, है ना, कई चीज़ें कवर हो जाएगी। The percentage of, the percentage of किसकी, पार्टिसिपेशन की, participating in rugby is nearly 18%, 18% and in basketball and badminton is 25% each. अब यहाँ आप पूछोगे कि हमने रिस्पेक्टिवली का यूज़ नहीं किया, अगर हम यहाँ अपने ईच का यूज़ करते हैं ना तो इसका मतलब होता है कि हमें रिस्पेक्टिवली का यूज़ करने का मतलब करना ज़रूरी नहीं है। ओके, तो इसको क्लियर होगा आपको, ये पूरे सेंटेंस फॉर्मेशन आपको क्लियर होंगे। कहीं भी कुछ भी आपको डाउट है ना तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करना, मैं आपकी प्रॉब्लम का पूरा पूरा सोल्यूशन आपको कमेंट बॉक्स में दूंगा। आपको कहीं इंस्टाग्राम वगैरह पे डीएम करने की ज़रूरत नहीं है। अगर कुछ अर्जेंट है तो प्लीज़ डीएम ऑन इंस्टाग्राम, उसका लिंक मैं नीचे दे दूंगा। अगर राइटिंग टास्क आपने चेक करवाना चाहते हो तो आप नीचे टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। देखो यार यहाँ ना एक चीज़ है कि आपको वेट करना पड़ेगा अगर आप फ्री टास्क चेक करवाना चाहते हो, क्योंकि बहुत ज़्यादा पेड टास्क एकदम से इकट्ठे हो जाते हैं, तो पेड की मुझे पहले प्रेफरेंस देनी पड़ती है, तो आपको इसी कारण से वेट करना पड़ेगा। लेकिन आप खुद भी एक पेड मेंबर बन सकते हो। चार्जेस के क्या होंगे, चार्जेस आपके स्क्रीन पर होंगे, आपको क्या कुछ मिलेगा इस बैचेस में। थाउजेंड रुपये फॉर पर मंथ के होंगे। ओके, राइटिंग चेकिंग के जितने भी आप राइटिंग चेकिंग भेज सकते हो, आपको मैं टू टू थ्री आवर्स तक कंप्लीट चेकिंग करके दे दूंगा। वो आप इस टेम्पलेट में देख सकते हो, इसमें क्या क्या आपको मिलेगा इस बैचेस में और क्या कुछ आप सीखोगे। ओके, क्या कुछ इंप्रूव कर सकोगे। विदाउट वेस्टिंग टाइम अब बीपी टू की तरफ चलते हैं और देखते हैं बीपी टू हम अपना किस तरह से लिख सकते हैं। अब थोड़े से ही हमारे जो चीज़ें हैं वो बच चुकी है, कहीं ज़्यादातर सेक्शन तो हमारे कंप्लीट हो चुके हैं, तो वो देखेंगे अब। अब ऑन द अदर हैंड लिख सकते हैं या फिर हम लिख सकते हैं fishing is the only sport sport. मैं ना एक्चुअली ग्राफ में देख के आपको मतलब खुद सेंटेंस फॉर्मेशन बना के आपको ये लिख रहा हूँ, तो इसलिए थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है कि लाइक कुछ भी मिसिंग हो तो, लेकिन मैं अपने दिमाग से पूरा का पूरा मतलब बना के आपके सामने ये लिख रहा हूँ, आपके सामने मतलब लाइव लिख रहा हूँ, तो कुछ भी स्पेलिंग वगैरह की मिस्टेक हो सकती है, please avoid it. Moving further, fishing is the only sport in which, किसमें, इन विच जिसके अंदर जो परसेंटेज थी, द परसेंटेज ऑफ पार्टिसिपेशन, आप यहाँ ना सिनोनिम वगैरह यूज़ कर सकते हो पार्टिसिपेशन की जगह, है ना। Participation is more than, is more than, participation is more than watchers, कि पार्टिसिपेशन सबसे ज़्यादा थी एज कंपेयर टू वॉचर्स। और आप यहाँ आप ये लिख सकते हो कि कितना मतलब अप्रोक्सीमेटली कितने थे, like above fifty percent of man, of man do fishing, do fishing, whereas, whereas the proportion या the percentile of spectators is the least at 14% approximately.
ओके, तो होप सो ये आपको पूरा क्लियर होगा कि हम किस किस तरह से अपना टास्क वन में कैसे कैसे स्ट्रक्चर वेरिएशन यूज़ कर सकते हैं। तो ये पूरा ग्राफ है, आप एक बार पढ़ लीजिए, पूरा का पूरा सैम्पल आंसर आपको आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा। ये पूरा का पूरा सैम्पल आंसर पढ़ सकते हो, और अगर एक बार मतलब कि नोट्स लेना चाहते हो तो वो आपको इंस्टाग्राम पर ही मिलेंगे, मैं अपलोड कर दूंगा, हो भी चुके होंगे चाहे अब तक। तो प्लीज़ अगर यार चैनल पे नहीं हो ना तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि अगर आप फिर भी अगर सब्सक्राइब नहीं भी करना चाहते ना तो एक दो वीडियो और देख लो, अगर यूज़फुल हो ना आपके लिए तो ही सब्सक्राइब करो। मैं भी नहीं चाहता कि आपका टाइम वेस्ट हो, आप किसी और वीडियो से जो आपको यूज़फुल लगे, आपके लिए यूज़फुल हो, वहाँ से जाके स्टडी कर सकते हो आपकी। ओके, क्योंकि सभी का एम एक ही है कि आपकी ielts को क्लियर कराना। ओके, तो वो आपकी मर्जी है यार। अगर आपको थोड़ी सी भी यूज़फुल लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना वीडियो को, और कमेंट ज़रूर एक ना एक छोड़ना जिसमें आप अपने क्वेश्चंस पुट कर सकते हो। ओके, क्वेश्चंस पुट कर सकते हो, एक्सपीरियंस पुट कर सकते हो, आपको फीडबैक, जो भी फीडबैक देना चाहते हो, गुड पुअर जो भी, वो आप अपने, I will be appreciate your comment. Okay, whether it is a poor और good. Okay, thank you very much for watching that video. We will be back with another one, with the reading, with the speaking, with the writing task to new videos. Okay, thank you very much for watching that video. We will be back with another one. Thank you very much.